PCS current news में इस वक्त की खबर है, मंडला बना देश का पहला आदिवासी साक्षर जिला। मध्य प्रदेश का मंडला जिला देश का पहला पूर्ण कार्यात्मक आदिवासी साक्षर जिला बन गया है। कार्यात्मक आदिवासी साक्षर का मतलब है कि यहाँ के सभी अनपढ़ लोग अब अपना नाम लिख सकते हैं और गिनती लिखना व पढ़ना जानते हैं। जिला कलेक्टर हर्षिका सिंह ने कहा कि आज से दो साल पहले मंडला में निरक्षरता से आज़ादी अभियान की शुरुआत की गई थी। इसका मकसद ये था कि हम अपने निरक्षर साथियों को साक्षर बना सकें। साल 2011 के सर्वे के अनुसार मंडला जिले में साक्षरता का प्रतिशत अड़सठ था। जुलाई 2020 में हुए सर्वे के अनुसार मंडला जिले में लगभग सवा दो लाख व्यक्ति साक्षर नहीं थे, जिसमें ज्यादातर वनांचल और आदिवासी लोग थे। जिला कलेक्टर ने साल 2020 में स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर निरक्षरता से आज़ादी अभियान की शुरुआत की। इस सामाजिक कार्यक्रम में महिला एवं बाल विकास विभाग, स्कूल शिक्षा विभाग, आंगनबाड़ी और सामाजिक कार्यकर्ताओं ने सहयोग प्रदान किया। इस अभियान का मुख्य उद्देश्य था कि सभी को कार्यात्मक रूप से साक्षर किया जाए। इसके लिए उन्हें अक्षर तथा अंक का ज्ञान होना चाहिए। भौगोलिक रूप से मंडला जिले में जंगल, पहाड़, नदी होने के कारण आवागमन सुलभ नहीं था, इसीलिए सभी ग्राम पंचायत में अक्षर ज्ञानालय की शुरुआत की गई। मनरेगा कार्य तथा मवेशियों को चराने के दौरान भी कक्षाओं का आयोजन किया गया। स्कूली बच्चों को वॉलंटियर बनाया गया और घर के बुजुर्गों को पढ़ाने की जिम्मेदारी दी गई।